हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 12.2 हियरन्स फार्मूला से एक क्वेश्चन डिस्कस करूँगा। ये क्वेश्चन नंबर फोर है। हम देखेंगे इस video में हमसे क्या पूछा गया है और इसमें हमें क्या बताना है। आप बस video को अंत तक और ध्यान से देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है a triangle and a parallelogram. देखो एक triangle है, एक parallelogram है। Have the same base and the same area. इसका बेस भी सेम है और इसका एरिया भी सेम है। If the sides of the triangle are 26 centimetre, 28 centimetre, 30 centimetre and the parallelogram stands on the base 28 centimetre, find the height of the parallelogram. इस क्वेश्चन में हमसे parallelogram की हाइट पूछा है। क्या पूछा है? Parallelogram की हाइट पूछा है। तो पहले मैं एक रफ फिगर बना के दिखाता हूं। जैसे मान लो ये हमारा कोई triangle है जिसकी साइड 26, 28 और 30 सेंटीमीटर है। यह एक parallelogram है, ठीक है। Parallelogram के बारे में ज्यादा कुछ नहीं बताया है। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि parallelogram का जो बेस होगा और triangle का जो बेस होगा वो 28 सेंटीमीटर होगा। तो देखो यहाँ पर ये parallelogram का बेस है और मान लीजिए कि ये जो 28 सेंटीमीटर हमने यहाँ लिया है ये वाला, ये दोनों एक ही बेस पे लाई करेंगे। तो इसको बनाएंगे कैसे? इस triangle को घुमा के इसके अंदर डालेंगे। क्यों डालेंगे? क्योंकि यहाँ पे बोला है कि सेम बेस है। क्या बोला है? सेम बेस है, ठीक है। तो अब हम एक तीसरा फिगर बनाते हैं। मान लीजिए ये वो साइड है जो 28 सेंटीमीटर की है। क्या चीज? 28 सेंटीमीटर की है। अब यहां से हम एक parallelogram बनाएंगे। तो ये बन गया हमारे पास एक parallelogram. अब इसी में हमको एक triangle बनाना है। वो triangle कैसा भी हो सकता है, चाहे इस बाउंड्री को टच करे चाहे ना टच करे, ठीक है। तो ऐसा हमारे पास कोई triangle होगा। फर्क ये है कि ये जो बेस है parallelogram का और ये जो 28 सेंटीमीटर वाला है वो दोनों एक ही लाइन पर होंगे। तो जो बच गया, जैसे ये मान लो 30 सेंटीमीटर का हो जाएगा और ये मान लो आपका 26 सेंटीमीटर का हो जाएगा। तो इसमें हमसे बोला गया है कि मान लो यहाँ पर हम एक परपेंडिकुलर लाइन डालते हैं जो 90 डिग्री बनाता है, तो यही हमारी हाइट होगी parallelogram की। Parallelogram की क्या होगी? हाइट होगी। तो हमें parallelogram की हाइट बतानी है। ये मैं हटा देता हूं, ये हमारा रफ फिगर था। अब फिगर कुछ ऐसा बनेगा कि एक हमारे पास parallelogram है, दूसरा हमारे पास triangle है। Triangle का जो 28 सेंटीमीटर वाला साइड है parallelogram के बेस पर ही है, यानी कि एक ही लाइन पर है दोनों। तो यहाँ पर ये triangle की तीनों साइड दी गई हैं, हमें parallelogram का हाइट बताना है, बाकी और कुछ नहीं दिया गया है। लेकिन यहाँ पर एक चीज बोला गया है कि जो एरिया है parallelogram का वो इक्वल है एरिया ऑफ triangle का।
ठीक है, यहाँ पर क्या बोला है कि सेम एरिया, तो दोनों का एरिया बराबर है। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो triangle में तो एरिया निकालने के लिए हम हेरान्स फार्मूला लगाएंगे, लेकिन parallelogram के एरिया का फार्मूला होता है कि बेस इंटू हाइट। Parallelogram के एरिया का फार्मूला क्या होता है? बेस इंटू हाइट। ये वाला फार्मूला लगाएंगे। तो चलिए फिर यहाँ पर शुरू करते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए, we have a triangle of side 26 centimeter, 28 centimeter and 30 centimeter. Then जो इस triangle का सेमी पेरीमीटर, देखो हेरान्स फार्मूला लगाने के लिए आपको एस पता होना चाहिए। तो जो सेमी पेरीमीटर एस होता है वो थ्री साइड का सम बाई टू होता है। यानी देखो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है A plus B plus C by two, जहां पर ये ए, ये बी और ये सी है। तो यहाँ पर लिखेंगे 26 plus 28 plus 30 by two. ठीक, अब इनको ऐड करेंगे तो देखो 0 plus eight eight plus six fourteen, one carry, three plus two five plus two seven one eight, eighty four by two. Two से डिवाइड कर देंगे तो टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, यानी कि जो सेमी पेरीमीटर आ जाएगा वो आएगा 42 सेंटीमीटर। अब एक बार अगर हमें सेमी पेरीमीटर पता चल गई तो हेरान्स फार्मूला लगाएंगे। यूजिंग हेरान्स फार्मूला। तो जब हेरान्स फार्मूला लगाएंगे, देखो हेरान्स फार्मूला होता क्या है, तो हेरान्स फार्मूला होता है A is equal to square root S, S minus A, S minus B, S minus C. अब यहाँ पर ए है एरिया ऑफ triangle, एस है semi perimeter of triangle, A B C जो है वो triangle की साइड्स हैं। तो इस फार्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे। ए इज इक्वल टू हो जाएगा 42, 42 minus 26, 42 minus 30, 42 minus 28। ठीक, अब इनको सब्ट्रैक्शन कर लेंगे तो 42, देखो ये 12 हो जाएगा, 12 माइनस 6 6, 3 माइनस 2 1, ये 2 में से 0 2, 4 माइनस 3 1, 12 minus 8 4, 3 minus 1 become, 3 minus 2 become 1। तो ये आ गया हमारा। अब देखो इनको आपस में हम मल्टीप्लाई कर लें या फिर हम इनके फैक्टर फाइंड कर लें। तो देखो सबसे पहले हम फैक्टर फाइंड कर लेते हैं। आप इसे नोट डाउन कर लेना, मैं इसे हटा देता हूं। देखो सबसे पहले हम 42 को फैक्टराइज करेंगे तो 2 से डिवाइड करेंगे, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, 3 7 जा 21, 7 1 जा 7। 42 के प्लेस पर आ जाएगा 2 इंटू थ्री इंटू सेवन। अब हम 16 को फैक्टराइज करेंगे तो टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। तो ये आ जाएगा two into two into two into two. अब ट्वेल्व को फैक्टराइज करेंगे, ठीक है? तो ट्वेल्व जो होता है वो टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। तो यहाँ पे लिखेंगे two into two into three. अब जो फोर्टीन होता है उसको फैक्टराइज करेंगे तो टू सेवन जा फोर्टीन और सेवन वन जा सेवन। तो यहाँ पे फोर्टीन के प्लेस पे लिखेंगे टू इंटू सेवन। अब ये सारे हमारे फैक्टर हो गए, ये इधर उधर लिखे हुए हैं, हम पहले इनको रीअरेंज कर लेंगे। तो देखो जब इनको रीऑर्गेनाइज करेंगे तो यहाँ पर होगा क्या, सबसे पहले छोटे से शुरुआत करते हैं। छोटा इसमें टू है, one two three four five six seven eight, two जो है वो एट बार आया है। Two into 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 two, one two three four five six seven eight. फिर देखो थ्री जो है वो टू बार आया है तो वन टू सेवन देखो एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, ये भी टू बार आया है। अब ऐसा क्यों किया हमने? क्योंकि आपको पता है कि अगर किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट लेना है तो उसके जो फैक्टर होंगे पेयर्स, है ना, पेयर ऑफ फैक्टर, वो बाहर लेने पड़ेंगे। पेयर ऑफ फैक्टर का मतलब होता है एक ही नंबर जो दो बार मल्टीपल में आया है। तो देखो एक पेयर यहाँ पर, एक पेयर यहाँ पर, एक पेयर यहाँ पर, एक पेयर यहाँ पर, एक पेयर यहाँ पर और एक पेयर यहाँ पर। टू का जो पेयर बन रहा है वो फोर बन रहा है, तो एक दो तीन चार, फिर तीन एक बार और सेवन एक बार, ठीक है, कितना, थ्री एक बार और सेवन एक बार। अब इनको देखो मल्टीप्लाई कर लेंगे, क्या कर लेंगे, इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे। देखो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट। अब फोर्टी एट में हम सेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फाइव कैरी, और सेवन फोर जा twenty eight, five thirty three. तो ये एरिया कितना आ जाएगा वो देख लीजिए। एरिया इज इक्वल टू जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स, और यूनिट हमारा सेंटीमीटर में है तो हमारा क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या है, ये है एरिया ऑफ triangle. क्या है, एरिया ऑफ triangle. तो अभी आप इतना राइट डाउन कर लीजिए। देखो यहाँ पे जो हमारा एरिया आ गया था triangle का वो आ गया था 336, लेकिन आप जानते हो क्वेश्चन ने क्या कहा है कि area of triangle is equal to area of parallelogram. तो यहाँ पे लिखेंगे according to question area of triangle is equal to area of parallelogram.
According to question area of triangle is equal to area of parallelogram. तो देखो triangle के एरिया तो हमें यहाँ से पता है, वो हम यहाँ पर रख देंगे 336 सेंटीमीटर स्क्वायर। और जो एरिया ऑफ parallelogram होता है उसका फार्मूला होता है बेस इंटू हाइट, ठीक है। अब बेस क्या होता है, देखो ये वाली जो लाइन होती है किसी भी parallelogram में, ये इसका बेस होता है और ये वाला इसका हाइट होता है। तो हमें बेस तो पता है ना 28 सेंटीमीटर, तो ये यहाँ पर हम रख देंगे base is equal to 28 centimetre, height हमें एच पता करनी है और ये 336 दिया हुआ है। तो अगर हाइट पता करनी है तो 28 को उधर भेजना पड़ेगा, इधर इनटू में है, इधर आकर डिवाइड में हो जाएगा। 336 डिवाइड बाई 28 कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 336 अपान 28। आप इसको डिवीजन करेंगे, क्या करेंगे यहाँ पे डिवीजन करेंगे। तो देखो जब हम ऐसे डिवाइड करेंगे 336 में 28 से, तो कितनी बार ले जा सकते हैं, वन टाइम्स। तो जब वन टाइम्स ले जाएंगे तो यहाँ पर 28 आएगा, माइनस करेंगे 13 माइनस एट होगा 5, 2 माइनस टू जीरो, इसको राइट कर लेंगे। अब 28 का जो टेबल होता है ना उसमें 2 टाइम्स में 56 आता है, तो 28 टू ज़ा 56 और ये माइनस करेंगे तो पूरा कट जाएगा। तो आंसर कितना आ गया, आंसर आ गया 12, चूंकि यूनिट सेंटीमीटर में चल रही है तो हाइट कितना आ गया, 12 सेंटीमीटर आ गया। तो फाइनली क्या बोलेंगे, दस height of parallelogram is 12 centimetre. कितना, 12 सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस क्वेश्चन में मैं आप लोगों को समझा पाया हूँ। अगर ये क्वेश्चन आप लोगों को हेल्पफुल लगा है, video पसंद आया है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं, मैं कोशिश करूंगा आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने का। ठीक है, तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।